आज बात करते करते बारी आई बालों की। बाल भी तो इस गर्मी को, और जब मॉनसून आ जाएगा, अभी तो हम प्रे कर रहे हैं आ जाएगा, तो जो सबसे ज़्यादा नमी को झेलते हैं वो बाल ही हैं। तो आखिर हेयर केयर क्या है? क्या वो छोटी छोटी बातें हैं जो आपको गर्मी में ध्यान रखनी है? देखिए, जो स्वेट ग्लैंड्स हैं जिसकी वजह से आपकी बॉडी कूल हो रही है, वो सर में भी उतने ही हैं जितने आपके पूरे शरीर पर हैं। और सर में दिक्कत क्या होती है, क्योंकि बाल हैं तो बाल वहाँ पर गीले हो जाते हैं और पसीना सूख नहीं पाता है, तो आपको उसको हेल्प करना पड़ेगा। मेल्स के साथ या छोटे बालों वालों के साथ तो फिर भी ये फ़ायदा होता है कि आप बाल को जैसे हमने खुला रखा हुआ है, थोड़ा सा हाथ लगाया है तो बाल में से पसीना इवेपोरेट हो गया। लेकिन जिनके बड़े बाल हैं, जो पोनीटेल बना रहे हैं, चोटी बना रहे हैं, उसमें तो पसीना सर में ही इकट्ठा होता रहता है। फिर क्या होता है, उस पसीने से एक, आपने देखा होगा, एक माउसी सी वो स्मेल आने लगती है, जैसे जिसे नमी की स्मेल बोलते हैं बालों में से, क्योंकि वहाँ पर फंगस उगने लगता है। और फंगस जब उगने लगता है तो फिर अगली दिक्कत हो जाती है dandruff. dandruff जब हो जाता है तो वो आपके बालों की पकड़ जो है स्कैल्प में वो ढीली कर देता है और बाल गिरने के जो चांसेस हैं वो बहुत बढ़ जाते हैं। एज सच हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मानसून जो है वो हेयर फॉल का सीज़न होता है। बाल अपनी ज़िंदगी पूरी करके मेजॉरिटी बाल जड़ से निकलने लगते हैं और नए बाल आने लगते हैं। उससे मत डरिए, उसकी कहानी हम अलग बात करेंगे और वो एक नॉर्मल फिनोमिना है। अभी हम बात कर रहे हैं कि किस तरह हम अपने बालों को गर्मी में उनकी केयर करें। तो पहली चीज़ तो यही है कि बहुत ज़्यादा स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल मत कीजिए, खासकर जो वैक्स जैसी चीज़ें हैं। और अगर जेल भी लगा रहे हैं, जेल देखिए वाटर बेस्ड प्रोडक्ट होता है तो वो गर्मी का प्रोडक्ट होता है, तो कोशिश ये कीजिए कि पहले इंस्टेंस पे ही उसे धो लीजिए। जब आप बाहर से वापस आ रहे हैं तो पंखे के आगे, कूलर के आगे, ए सी में बालों को खोल कर बैठिए। और यही बात वाजिब होती है जब आप ऑफिस से आ रहे हैं, आ रही हैं या बच्चे स्कूल से आ रहे हैं, तो बाल भी खुल जाने चाहिए ताकि बालों के अंदर जो पसीना है वो निकल जाए। कोशिश कीजिए कि आप बालों को रेगुलरली धोएंगे। गर्मी में ऑल्टरनेट डे तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप रोज़ भी धो लें तो बहुत अच्छा है। शैम्पू किस तरह का इस्तेमाल करना चाहिए? हमारे ना दिमाग में एक ये रहता है कि हम एक शैम्पू, हमारे ऑयली बाल हैं तो हम ऑयली बालों का शैम्पू इस्तेमाल करते चले जाते हैं। तो आप ये सोचिए, जो शैम्पू आप सर्दी में इस्तेमाल कर रहे थे क्या वो गर्मी में काम करेगा? लॉजिक कहता है बिल्कुल नहीं करेगा। तो जो बाज़ार में शैम्पू मिल रहे हैं वो होता है शैम्पू और कंडीशनर का मिक्सचर। तो आइडियली हमें क्या करना चाहिए, हमें एक शैम्पू फॉर नॉर्मल हेयर लेना चाहिए और गर्मी में हमें कंडीशनर की ज़रूरत नहीं है because पहले ही इतना तेल और पसीना आ रहा है। mild shampoo बहुत सारे मिलते हैं, माइल्डी के नाम से एक बहुत अच्छा शैम्पू है जिसको आप रेगुलरली यूज़ कर सकते हैं, वो बालों को ड्राई नहीं करता है। anti-dandruff shampoo के साथ दिक्कत क्या होती है कि वो ये जो स्ट्रैंड्स होते हैं इसको बहुत ज़्यादा ड्राई कर देता है। तो कोशिश ये कीजिए कि एक तो anti-dandruff लोशन लें। लोशन का फ़ायदा ये होता है कि आप स्कैल्प में लगा के दस मिनट रखिए और फिर नॉर्मल शैम्पू से धो दीजिए, तो वो आपके बालों को ड्राई नहीं करेगा। लेकिन नहीं मिल रहा है तो anti-dandruff shampoo लीजिए, उससे सिर्फ स्कैल्प को धोइए, धो दीजिए और फिर नॉर्मल शैम्पू से बाकी बालों को धोइए ताकि बाल ड्राई ना हो। उसके अलावा कोशिश ये रहती है कि अगर स्विमिंग के लिए जा रहे हैं तो स्विमिंग जाने से पहले बालों को बांधिए, उसके ऊपर एक हल्का सा बेबी ऑयल लगाइए ताकि बाल के अंदर वो जो सॉल्टेड पानी है, क्लोरिनेटेड पानी है, वो ना जाए। और स्विमिंग से आके धोना बहुत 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 ज़रूरी है, सिर्फ सुखा के काम नहीं चलता है। उसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक होती है, अगर आप ब्रश जो है, बेबी ब्रश जो है थोड़ा सा सॉफ्टर ब्रश लें। जैसे नॉर्मली मैं वुडन कोम की बात करती हूँ, पर गर्मी में ब्रश ज़्यादा अच्छा रहता है because brush जो है जो ऑयल सिक्रीट हो रहा है उसको स्प्रेड कर देता है। उस ब्रश पे अगर आप हल्का सा बेबी पाउडर डाल लेते हैं और फिर उससे बालों को करते हैं तो it acts as a dry shampoo और प्लस वो पसीने को सोखता चला जाता है। तो ये सब वो चीज़ें हैं जो आपके बालों को हेल्दी रखती हैं, पसीने में इरिटेशन नहीं होने देती हैं, स्कैल्प को हेल्दी रखती हैं। यहाँ पर बाल से ज़्यादा स्कैल्प को हेल्दी रखने का हमारा मेन एम है। तो अपने बालों का ध्यान रखिए, रेगुलरली वॉश कीजिए। जैसे जैसे humidity बढ़ती चली जाएगी आपको लगेगा hair fall बढ़ रही है, उससे डरिएगा नहीं, it's a normal phenomena. ये मौसम है जब आपको विटामिन बी सेवन खाना है, biotin टेन मिलीग्राम। प्लीज़ छः साल से ऊपर से लेके सब अडल्ट्स को एक महीने के लिए बायोटिन खाना चाहिए, चाहे आप कितना अच्छा खाते हैं चाहे कुछ भी करते हैं। तो अपने बालों का ध्यान रखिए, गर्मी में अपने शरीर को ठंडा रखने में अपने स्कैल्प को और बालों को भी हेल्प कीजिए।